है, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने ऑनलाइन इंस्टीट्यूट Nishant ज्ञान के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मैं नितिन उपाध्याय आप सभी का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आज के अपने इस वीडियो पर। मित्रों, आज जो है आपके विज्ञान विषय का यह तीसरा वीडियो होने वाला है और यह तीसरे साठ वीडियो में हम पूरे के पूरे विज्ञान चैप्टर को कवर कर रहे हैं। इसमें से एक भी क्वेश्चन अगर आप पूरे तीन के तीनों वीडियो को क्विक रिवीजन के तौर पे देखते हैं तो मैं मानता हूँ सौ परसेंट में से अस्सी परसेंट क्वेश्चन आप यहीं से पाएंगे, ये मेरा दावा है, ठीक है। केवल आपको जो है सभी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे दे दिया जा रहा है, वहाँ से आप टेलीग्राम पे पहले एक बार वीडियो को देखिए, उसके बाद टेलीग्राम से इस जो भी पीडीएफ आपको दिया जा रहा है इसे आप रिवीजन जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। और उसके बाद क्वेश्चन आप जहाँ से बना रहे हैं आप बनाने का प्रयास करिएगा, ठीक है। चलिए, इसमें मैं फिजिक्स की बात करता हूँ, आपका वही फिजिक्स है, नॉर्मल फिजिक्स है। भौतिक राशि किसे कहते हैं? जिन्हें माप कर संख्या में व्यक्त किया जाए वो क्या कहलाती हैं? भौतिक राशियाँ कहलाती हैं। लंबाई, क्षेत्र, द्रव्यमान, समय आदि सब क्या होती हैं? भौतिक राशियाँ होती हैं, ठीक है। मात्रक क्या होते हैं? भौतिक राशि के निश्चित परिमाण को दर्शाने वाले क्या कहलाते हैं? परिमाण है, परिणाम नहीं है, ध्यान रखिएगा। आपसे पूछा जा सकता है कि मात्रक क्या होता है, तो आप लिखिएगा भौतिक राशि के निश्चित परिमाण को दर्शाने वाले को भौतिक मात्रक बोलते हैं, ठीक है। मापन पद्धति आपसे पूछा जा सकता है। देखिएगा, एक पद्धति होती है एफ पी एस, एक पद्धति होती है सी जी एस, एक होती है एम के एस। मित्रों, एफ पी एस का मतलब होता है फुट पाउंड सेकंड प्रणाली। ये किसका किसका मतलब मात्रक है, ध्यान रखिएगा, लंबाई, द्रव्यमान और समय, ठीक है। लंबाई का प्र-, लंबाई का मात्रक एफ पी एस में फुट होता है, द्रव्यमान का मात्रक एफ पी एस में पाउंड होता है, समय का मात्रक एफ पी एस में सेकंड होता है। बस इसका मतलब यही है। सी जी एस, सी जी एस पद्धति का मतलब होता है सेंटीमीटर ग्राम सेकंड प्रणाली, अर्थात लंबाई का मात्रक इसमें सेंटीमीटर, द्रव्यमान का ग्राम और समय का सेकंड। इसी तरीके से एम के एस पद्धति होता है मीटर किलोग्राम सेकंड प्रणाली, अर्थात लंबाई का मीटर, द्रव्यमान का किलोग्राम, समय का सेकंड, ठीक है। चलिए, मूल मात्रकों की संख्या कितनी होती है? तो मूल मात्रकों की संख्या मित्रों सात होती है। मूल राशियों की संख्या जब सात होती है तो मूल मात्रकों की संख्या भी सात होगी, ठीक है। मूल राशि और पूरक मात्रक कौन कौन से होते हैं, ध्यान रखिएगा, दो पूरक मात्रक होते हैं। पूरक राशियां रेडियन और स्टेरेडियन होता है। रेडियन का मात्रक कोण और स्टेरेडियन का मात्रक घन कोण, ठीक है। चलिए मित्रों, आप सभी लोग देखिएगा, सात मूल राशियां होती हैं। कौन कौन सी होती हैं? लंबाई, द्रव्यमान, समय, ताप, पदार्थ की मात्रा, ज्योति तीव्रता, विद्युत धारा, ठीक है। ये सात मूल मात्रक होते हैं। आपने कक्षा नवीं में जब आपने एडमिशन लिया होगा तो आपका पहला चैप्टर यही था। मुझे आज भी पता है, मैंने जब एडमिशन लिया था मैंने यही पढ़ा था और आपको भी पता होगा।
लंबाई का मात्रक मीटर है, जो इसके मात्रक हैं वो पूरा मूत्र, मूल मात्रक कहलाते हैं, ठीक है। द्रव्यमान का किलोग्राम, समय का सेकंड, ताप का केल्विन, पदार्थ की मात्रा का मोल, ज्योति तीव्रता का कैंडिला, एम्पियर का विद्युत धारा का एम्पियर, ठीक है, यही होता है। एक क्विक रिवीजन के तौर पे है, आपको अगर नहीं याद होते हैं ये सभी चीज़ें आप नहीं जानते तो आप बहुत पीछे हैं, ठीक है। इसे केवल क्विक रिवीजन के लिए मैं दे रहा हूँ। इसे भी जाने, क्या जानना है, एक इंच में कितने सेंटीमीटर होते हैं, दो दशमलव पाँच चार सेंटीमीटर। एक फुट में बारह इंच होता है, एक गज में तीन फुट होता है। किलो हेक्टो डेका मीटर लीटर वाला ग्राम जो पैमाना होता है आप उसे देख लीजिएगा कैसे याद करना है, ठीक है। चलिए, क्षेत्रफल का मात्रक क्या होता है, हमेशा वर्ग मीटर होता है, और आयतन का मात्रक क्या होता है, हमेशा घन मीटर होता है। इस बात को भी आप ध्यान रखिएगा। एक एयर का मतलब एक एयर बराबर कई मीटर स्क्वायर होता है, ध्यान रखिएगा सौ मीटर स्क्वायर होता है एक एयर बराबर। एक डेसिमल बराबर क्या होता है, चालीस मीटर स्क्वायर। एक एकड़ बराबर क्या होता है, सौ डेसिमल होता है। एक हेक्टेयर बराबर क्या होता है, एक हज़ार मीटर स्क्वायर या सौ एयर। सौ एयर को जो है एक हेक्टेयर बोलते हैं, या एक हज़ार मीटर स्क्वायर बराबर एक हेक्टेयर, और एक हेक्टेयर बराबर होता है दो दशमलव पाँच एकड़ के। ये चीज़ें आपको मैं बता रहा हूँ, यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया, ध्यान रख लीजिएगा, ठीक है। मात्रकों का क्वेश्चन सिलेबस समाप्त होता है। अब आते हैं गति पर। मित्रों, गति किसे कहते हैं? समय के साथ वस्तु की स्थिति में परिवर्तन होना ही गति कहलाती है, ठीक है। गति के प्रकार, गति कितने प्रकार के होते हैं? गति अनेक प्रकार के होते हैं। इसमें से कुछ कुछ गतियां हैं जो कि इंपॉर्टेंट है। एक होता है सरल रेखीय गति। जब वस्तु सरल रेखा में या सीधी रेखा में गति करता है या सीधी सड़क, सीधी रेखा में गति करता है तो उसे क्या कहते हैं? सरल रेखीय गति। जैसे सीधी सड़क पर वाहन जो चलता है इसे सरल रेखीय गति का उदाहरण है। वृत्तीय गति की बात करें मित्रों, वस्तु निश्चित बिंदु के चारों ओर, वृत्त का मतलब वृत्त, इसे इसे घूमे तो वृत्त है। घड़ी की सुई, घड़ी की सुई, सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की गति, इसे क्या होती है? वृत्तीय गति। घूर्णन गति, जब वस्तु अपनी धुरी के, धुरी या अक्ष के चारों ओर घूमती रहती है तो उसे क्या कहते हैं? घूर्णन गति। जैसे कुम्हार का चाक और घिरनी, ठीक है, ये घूर्णन गति का उदाहरण है। दोलन गति, जब वस्तु अपनी माध्य स्थिति के दोनों ओर सरल रेखा में गति करे तो उसे क्या कहते हैं? दोलन गति। अपनी माध्य स्थिति यहां पर सर ने अच्छी तरीके से दिखाया, देख लीजिए, ये इसकी माध्य स्थिति है। आपने कक्षा नवीं में प्रैक्टिकल भी किया होगा, इसे इधर ला के छोड़ते हैं, उसके बाद ये इधर चली जाती है, फिर उधर से इधर आती है, फिर उधर से इधर आती है। ये क्या होता है? दोलन गति। अपनी माध्य स्थिति, इसकी माध्य स्थिति ए है, दोनों ओर सरल रेखा में उतनी ही गति करती है, ठीक है। चलिए, आपने जान लिया कि सरल रेखा, वृत्ति और घूर्णन गति, दोलन गति क्या होता है। आगे बात करते हैं मित्रों दूरी की। किसकी बात करते हैं? दूरी की। दूरी क्या होता है? वस्तु द्वारा तय की गई पथ की जो लंबाई होती है वो क्या कहलाती है? दूरी होती है। आप लिखिएगा, गतिमान वस्तु के द्वारा तय किए गए मार्ग की लंबाई को दूरी कहते हैं।
दूरी और विस्थापन भी पूछा जाता है, तो विस्थापन ध्यान रखिएगा, वस्तु के प्रारंभिक और अंतिम स्थिति के बीच की न्यूनतम लंबाई को हम क्या कहते हैं, विस्थापन कहते हैं। जैसे हम यहाँ से लेकर के ए, ए, बिंदु ए से लेकर के बिंदु बी तक जाना है, हम इस तरीके से चले गए, ठीक है, इस तरीके से यहाँ तक हम बी तक पहुँच गए। अब अगर पूछा जाएगा दूरी क्या है तो हम यहाँ से नापेंगे ऐसे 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 पूरा नाप लेंगे, उसके बाद हम बताएंगे भैया पंद्रह किलोमीटर है, है ना, क्योंकि मैंने मार्ग की लंबाई नापा। अगर आपसे पूछा जाए विस्थापन क्या है, विस्थापन का मतलब इतने से और ए से बी के बीच कम, मतलब न्यूनतम जो दूरी रहेगी, डायरेक्ट यहां से लेकर के इसे सीधी रेखा में हम इसे नाप लेंगे तो न्यूनतम दूरी आएगी, हम कहेंगे भाई इतना ही विस्थापन हुआ है, ठीक है। चलिए, दूरी हमेशा <coughs> या तो विस्थापन के बराबर, विस्थापन के बराबर होगी दूरी, और अधिकांश केस में दूरी हमेशा विस्थापन से ज़्यादा होती है, ठीक है। दूरी कैसी राशि है, दूरी एक अदिश राशि है और विस्थापन सदिश राशि है, इस बात को भी ध्यान रख लीजिएगा। अदिश राशियां और सदिश राशियां क्या होती है आप इसे पढ़ लीजिएगा एक बार। यहां पर देखिए सर ने बहुत बेहतरीन तरीके से एग्जाम्पल के माध्यम से बताया है। जैसे ए बी, ठीक है, हम, हमें ए से लेकर के बी बिंदु तक जाना है। ए से हम पहले कहाँ जाते हैं, इधर गए फिर इधर गए। कुल मिलाकर आप <coughs> मैंने समझाने का प्रयास किया, समझ जाइएगा क्या होता है। <coughs> आप इसे पढ़ सकते हैं। दूरी क्या है, पाँच चार दोनों जोड़ लिया गया है। विस्थापन क्या है, ए बी के बीच की मध्यम लंबाई, एक कर्ण का वर्ग बराबर बना दिए हैं, लंब का वर्ग आधार का वर्ग, इसे आपको जानना आवश्यक नहीं, बस इतना जानिएगा, ठीक। चाल और वेग आपसे पूछा जा सकता है, चाल क्या होता है, वेग क्या होता है, ठीक है। देखिएगा चाल क्या होता है, वस्तु द्वारा एकांक समय में चली गई दूरी, एकांक समय में चली गई दूरी जो है चाल कहलाती है। चाल बराबर वस्तु के द्वारा तय की गई दूरी बटे समयांतराल, ठीक है। दूरी का मात्रक क्या होता है, मीटर, और समय का मात्रक होता है सेकंड। तो चाल का मात्रक क्या हो जाएगा, मीटर प्रति सेकंड, ठीक है। अब अगर आपसे पूछा जाए कि वेग किसे कहते हैं, ध्यान रखिएगा एकांक समय में तय किए गए विस्थापन को वेग कहते हैं। चाल और वेग की परिभाषा में यही अंतर है। एकांक समय में तय किए गए तय की गई दूरी जो है चाल कहलाती है, लेकिन एकांक समय में तय किए गए विस्थापन को हम वेग कहते हैं, ठीक है। वेग बराबर होता है विस्थापन बटे समय और चाल बराबर होता है दूरी बटे समय, ठीक है। चाल, चाल को किससे मापा जाता है और दूरी को किससे मापा जाता है, आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। चाल मापने के लिए जो आपके आ, मतलब कि मोटरसाइकिल में लगा होता है उसे हम स्पीडोमीटर कहते हैं, लेकिन जो दूरी मापी जाती है उसे हम ओडोमीटर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ओडोमीटर, ठीक है।
आपके मोटरसाइकिल में दोनों मीटर लगे हुए हैं, ओडोमीटर भी लगा है, स्पीडोमीटर भी लगा है। ओडोमीटर देखिए आपका दूरी नापता है कि आप इतनी दूरी तय कर चुके हैं, और जो स्पीडोमीटर होता है आपकी स्पीड बताता रहता है, आप 70, 80, 90, 100, 110 पे चल रहे हैं। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, आप इसे ध्यान रख लीजिए, चाल मापी और दूरी मापी। मित्रों वेग का भी एसआई मात्रक क्या होगा? मीटर प्रति सेकंड होगा, क्योंकि विस्थापन का मात्रक भी मीटर है और समय का मात्रक भी मीटर है। वेग और चाल दोनों का मात्रक बराबर होता है। न्यूटन के गति विषयक कितने नियम है? तो तीन नियम है। कहां पर न्यूटन ने गति विषयक तीनों नियम दिए थे? सोलह सौ सत्तासी की पुस्तक में प्रिंसिपिया में इसे वर्णित किया गया था। कौन कौन सा नियम है? तीनों नियम आप ध्यान रख लीजिएगा। पहला, पहला नियम क्या है? गति का प्रथम नियम या जड़त्व का नियम इसे बोलते हैं। पहला नियम यही है, यदि कोई वस्तु विरामावस्था में है तो वह तब तक विरामावस्था में बनी रहेगी जब तक उस पर कोई बाह्य बल न लगाया जाए, और कोई वस्तु गतिशील अवस्था में है वह तब तक गतिशील अवस्था में रहेगी जब तक उस पर कोई बाह्य बल न लगाया जाए। ठीक है, इसे हम जड़त्वता का नियम भी बोलते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे ध्यान रखिएगा, रुकी गाड़ी का एकाएक चलने पर यात्री पीछे की तरफ झुक जाता है, पेड़ हिलाने पर फलों का टूटना, ये सभी क्या है? एक गति के प्रथम नियम के उदाहरण है। यात्री जो है अचानक बैठा रहता है, एकाएक परिवर्तन उसके गति में आता है और एकाएक कहाँ झुक जाता है? पीछे की ओर झुक जाता है जब एकाएक गाड़ी चलती है। ये सभी जो है गति के प्रथम नियम के उदाहरण है। ये इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, ध्यान रखिएगा। पेड़ के हिलाने पर फलों का टूटना किसका नियम है? गति के प्रथम नियम का उदाहरण है। गति का द्वितीय नियम, इसे जो है संवेग का नियम भी बोलते हैं, इसे जो है बल का नियम भी बोल देते हैं। गति के द्वितीय नियम को संवेग का नियम भी बोलते हैं, बल का नियम भी बोलते हैं। आप रिवीजन के तौर पे ध्यान रखिएगा, वस्तु के संवेग में परिवर्तन की दर उस पर लगाए गए बल के अनुक्रमानुपाती तथा संवेग परिवर्तन आरोपित बल की दिशा में होता है। जैसे कैंच लपकना, इसे आप याद कर लीजिएगा, वस्तु के संवेग में परिवर्तन की दर उस पर लगाए गए बल के अनुक्रमानुपाती होती है तथा संवेग परिवर्तन आरोपित बल की दिशा में होता है। अब मुझे नहीं लगता है कि आपको कुछ बताने की आवश्यकता है, लेकिन संवेग ध्यान रखिए। संवेग क्या होता है? किसी वस्तु का संवेग होता है P बराबर एम वी. P जो है संवेग को बोला जाता है, m का मतलब द्रव्यमान और उसका वेग। संवेग क्या होता है? किसी वस्तु के द्रव्यमान और उसके वेग के गुणनफल को उसके संवेग बोलते हैं। ठीक है, लिख लीजिएगा अगर आपको आता है। सेकंड नियम में उदाहरण है कैंच का लपकना। ठीक, गति का तृतीय नियम, इसे जो है क्रिया प्रतिक्रिया का नियम बोलते हैं। जैसे आप एक नाव पे खड़े हुए हैं, नाव पे खड़े होकर के आप कूदना चाहते हैं, तो आप जब नाव पर जोर लगाते हैं तो जितना जोर लगा करके आप नाव से पानी में कूद रहे हैं उतना ही जोर नाव अपनी तरफ से आपके पंजों पर लगाती है, तभी जाकर के आप दूर गिरते हैं, नहीं तो आप दूर न जा पाए। ठीक है, राकेट का दागना यह भी जो है गति के तृतीय नियम में आता है। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि न्यूटन के गति विषयक तृतीय नियम क्या है, ध्यान रख लीजिएगा, न्यूटन का गति विषयक तृतीय नियम क्या है, क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। ध्यान रख लीजिएगा, मैं आपको जो है क्विक रिवीजन के तौर पे ये चीजें करा रहा हूं, मेरा कोई उद्देश्य ये नहीं है कि आपको इसमें पंडित बनाया जाए, कोई रॉकेट साइंस कोई भी लगाने की आवश्यकता नहीं, केवल आप ध्यान रख लीजिए। अब अगला चैप्टर है बल। बल क्या है? बल वह धक्का या खिंचाव है जो एक एक निकाय से दूसरे निकाय पर आरोपित होता है, बस यही याद रख लीजिएगा। बल बराबर क्या होता है? द्रव्यमान गुणे त्वरण। बल को हम एफ बोलते हैं, एफ मतलब फोर्स, एम मतलब मास, ए मतलब एक्सीलरेट, है ना, तो एफ बराबर एम ए, इसी को लिख दिया गया है, यम त्वरण है। बल का मात्रक क्या होता है? बल का मात्रक, द्रव्यमान का मात्रक क्या होता है? Kilogram metre, kilogram. द्रव्यमान का मात्रक क्या होता है? किलोग्राम। और त्वरण का मात्रक क्या होता है? मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। तो जो बल का मात्रक हो जाएगा क्या हो जाएगा? किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। और इसी किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर को हम न्यूटन बोल देते हैं। ठीक है, न्यूटन किसे कहते हैं? तो किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर को हम न्यूटन बोल देते हैं, ध्यान रख लीजिएगा। डाइन भी जो है बल का मात्रक है, इसे भी आप ध्यान रख लीजिएगा। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा डाइन क्या है? डाइन भी बल का मात्रक है। बल के प्रकार कौन कौन से हैं? बल का प्रकार है घर्षण बल। दो तलों के बीच सापेक्षिक स्पर्शी गति विरोध करने पर घर्षण बल उत्पन्न होता है। घर्षण बल ऐसे ऐसे जो करता है, ठीक। इसका माप दोनों तलों के बीच अभिलंब पर निर्भर करता है। ठीक है, चलिए, यह दो प्रकार के होते हैं, एक होता है स्थैतिक, एक होता है गतिज घर्षण। घर्षण का सूत्र आपसे पूछा जा सकता है, ध्यान रखिए, घर्षण का सूत्र एफ बराबर एम जी होता है। ठीक है, घर्षण का सूत्र क्या होता है? एफ बराबर एम जी, ध्यान रख लीजिएगा। एग्जाम्पल के तौर पे कलम में स्याही का प्रयोग, भारी सामग्री खींचना, कमीज इस्त्री करना, ये सभी किसके उदाहरण है? घर्षण के उदाहरण है। पेशीय बल, ईंट को हाथ में उठाना, दौड़ना, भागना, अर्थात यह बल हमारे मांसपेशियों को कार्य करने के कारण होता है। पेशीय बल कुछ बताने की आवश्यकता नहीं। गुरुत्वाकर्षण बल, आकर्षण का वह बल जो दो वस्तुओं के द्रव्यमान से आकर्षित होता है, जैसे पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल हमें जमीन की तरफ खींचता है। ठीक है, गुरुत्वाकर्षण बल होता है। चुंबकीय बल किसे कहते हैं? चुंबकीय बल वह बल है जो विद्युत कणों के बीच उनकी गति के कारण होता है, जैसे चुंबक के ध्रुवों के बीच आकर्षण या प्रतिकर्षण बल।
कुछ लोग कहेंगे सर आप ज़्यादा समझाते नहीं हैं, तो इस वीडियो में अगर हम समझाने लगेंगे तो यह वीडियो लेक्चर वीडियो बन जाएगा। हम इसे लेक्चर वीडियो नहीं बनाना चाहते, यह एक मात्र और मात्र शॉर्ट नोट्स वीडियो होना चाहिए। विद्युतीय बल, इसके प्रकार कौन-कौन से होते हैं ध्यान रख लीजिएगा। स्थिर वैद्युत बल, स्थिर वैद्युत बल क्या होता है, वो वही मतलब है, एक पॉजिटिव आवेश होता है, एक निगेटिव आवेश होता है। एक चुंबकीय बल होता है, चुंबकीय बल में क्या होगा, एक धनात्मक पक्ष होता है, एक ऋणात्मक पक्ष होता है। ठीक है, अतिरिक्त में क्या बताया गया आपको, अतिरिक्त में बताया गया न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण, न्यूटन के सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण का नियम। दो द्रव्यमान यम वन और यम टू द्रव्यमान के दो पिंड हैं, इनके बीच की दूरी आर है, तो इनके बीच लगने वाला बल जो होगा एफ बराबर क्या होगा, सबसे पहले एफ होता है इनके द्रव्यमानों के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती होता है, यम बराबर एफ बराबर हो जाएगा एफ अनुक्रमानुपाती यम वन यम टू, और एक बार हो जाएगा एफ अनुक्रमानुपाती उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती। अब जब इन दोनों को जोड़ देते हैं तो एफ अनुक्रमानुपाती हो जाएगा यम वन यम टू बटे आर स्क्वायर हो जाता है। ये सब चीज़ें आपने लिखा है यार, है ना। तो एफ बराबर G M one M two R square, तो जी का मान आपसे पूछा जाएगा बीटीसी में, जी का मान होता है छह दशमलव छह सात गुणे दस की घात आठ, दस की घात माइनस ग्यारह न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति किलोग्राम स्क्वायर। ठीक है, यहाँ पे मात्रक ध्यान रख लीजिए, न्यूटन नहीं होता है, न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति किलोग्राम स्क्वायर होता है। सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक भी उसे बोलते हैं, जी को जो है सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक बोलते हैं। अब ऊर्जा के बारे में पढ़ लीजिए, कार्य करने की क्षमता को ऊर्जा बोलते हैं। ऊर्जा कौन कौन से होता है, गतिज और स्थितिज ऊर्जा के बारे में ध्यान रख लीजिए। गतिज ऊर्जा, गति के कारण कार्य करने की जो क्षमता होती है उसे हम गतिज ऊर्जा बोलते हैं। गति ऊर्जा को काइनेटिक एनर्जी बोलते हैं, तो के से प्रदर्शित करते हैं और इसका फार्मूला है के बराबर एक बटे दो एम we square. स्थितिज ऊर्जा क्या होता है, स्थिर होने के कारण कार्य करने की जो क्षमता होती है उसे कहते हैं स्थितिज ऊर्जा, यू बराबर एम जी एच। ऊर्जा संरक्षण का नियम, इसे आप दोनों को याद कर लीजिएगा, क्वेश्चन पूछा जा सकता है, फार्मूला केवल। ऊर्जा संरक्षण का नियम क्या होता है, ऊर्जा को न तो उत्पन्न किया जा सकता है और न ही समाप्त किया जा सकता है, इसे एक अवस्था से दूसरी अवस्था में बदला जा सकता है, काम खत्म। आगे बात करते हैं, अब फिजिक्स आपका इतना ही है जितना मैंने फिजिक्स पढ़ाया है। अब इतने फिजिक्स में से आप निश्चित रूप से आपका जितने भी क्वेश्चन आएगा इसी में से आएगा। अब आगे बात करते हैं पदार्थ की। मित्रों पदार्थ तीन प्रकार के होते हैं, आप जानते हैं, ठोस, द्रव, गैस। पदार्थ क्या होता है, जो स्थान घेरता है, जिसमें भार होता है, वो क्या कहलाते हैं, पदार्थ। अवस्थाओं के आधार पर पदार्थों का वर्गीकरण किसमें किया गया, ठोस, द्रव, गैस में। ठोस क्या होता है, इसके कण या अणु जो है आसपास होते हैं।
बहुत अच्छे तरीके से लिखा गया है, आप इसे ध्यान रख लीजिएगा। क्या लिखा गया है? आकर्षण बल, इसके जो कण होते हैं आकर्षण बल से बंधे होते हैं, अंतरा आणविक स्थान कम होता है, इसलिए आकार और आयतन निश्चित होता है। ठीक है, द्रव में क्या होता है, इसकी अपेक्षा फार्म फोटो बना दिए गया है, देख लीजिए। द्रव में क्या होता है, इसके कण या अणु दूर दूर होते हैं, आकर्षण बल से बंधे होते हैं, अंतरा आणविक स्थान ठोस से थोड़ा सा अधिक होता है। अंतरा आणविक स्थान का मतलब इसके अणुओं के बीच जो स्थान होता है ठोस की तुलना में अधिक होता है। इसका आयतन तो निश्चित होता है लेकिन आकार अनिश्चित होता है। जिस बर्तन में डाल देंगे द्रव जो है वही आकार ग्रहण कर लेता है। आयतन तो निश्चित होगा, दो लीटर है दो लीटर, चाहे जिसमें डाल दीजिए दो लीटर रहे। गैस में क्या होता है, इसके अणु बहुत दूर दूर होते हैं, आकर्षण बल शून्य होता है, अंतरा आणविक अवकाश जो है बहुत अधिक, एक ठी यहाँ होता है तो एक ठी यहाँ होता है। आकार व आयतन इसका दोनों अनिश्चित होता है। ठीक है, <coughs> घुलनशीलता के आधार पर घुलनशील पानी में घुल सके, अघुलनशील जो पानी में न घुल सके। जो पानी में घुल जाए घुलनशील पदार्थ है, जो न घुले अघुलनशील है। पदार्थों की मौलिक इकाई, आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है अणु क्या होता है, परमाणु क्या होता है। <coughs> ध्यान रखिएगा, अणु क्या होता है, पदार्थ का वह सूक्ष्मतम कण जो स्वतंत्र रह सकता है, पदार्थ के सभी गुण मौजूद होते हैं, अणु कहलाता है। ठीक है, <coughs> परमाणु क्या होता है, स्वतंत्र अवस्था में यह नहीं रह सकता है, लेकिन रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेता है। <coughs> एटम्स का अर्थ ही होता है अविभाज्य। इसमें क्या क्या होता है, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन पाया जाता है। आपसे क्वेश्चन पूछा जाए प्रोटॉन पे कैसा आवेश, <coughs> सॉरी, प्रोटॉन पे जो है धनावेश पाया जाता है, इलेक्ट्रॉन पे ऋणावेश और न्यूट्रॉन पर उदासीन होता है न्यूट्रॉन। आगे बात करते हैं मित्रों तत्व। तत्व किसे कहते हैं? इसमें केवल एक तत्व के परमाणु होते हैं। तत्व क्या होता है, इसमें केवल एक तत्व के परमाणु होते हैं, अर्थात इसमें केवल और केवल परमाणु निश्चित होते हैं, एक ही तत्व के, लोहा, सोना, चांदी। यौगिक क्या होता है, इसमें दो या दो से अधिक परमाणु होते हैं। जब दो या दो से अधिक परमाणु पाए जाए उसे हम क्या कहेंगे, यौगिक। जैसे एच टू ओ, लोहा का फार्मूला क्या होता है, एफ ई। इसमें केवल एफ ई है और कोई दूसरा परमाणु नहीं है, लेकिन जल में हाइड्रोजन भी है और ऑक्सीजन भी है, इस वजह से क्या है, यौगिक है। <coughs> मिश्रण, मिश्रण, मिश्रण क्या होता है, भिन्न भिन्न प्रकार के जब सामान जो है निश्चित रूप से मिला दिए जाते हैं उसे मिश्रण बोलते हैं। मिश्रण का मतलब मिलावट होता है। दो प्रकार के, समांगी, विषमांगी। समांगी क्या होता है, मिश्रण के सभी अवयव समान रूप से जब वितरित होते हैं तो उन्हें समांगी मिश्रण बोलते हैं। इन्हें जो है अलग-अलग नहीं देखा जा सकता है। जैसे पानी में अगर आप चीनी का मिश्रण कर देते हैं तो क्या आप अलग-अलग देख सकते हैं इसे? नहीं देख सकते हैं। तो समांगी मिश्रण का उदाहरण। विषमांगी मिश्रण मिश्रण के सभी घटक समान रूप से वितरित यही नहीं होते हैं, अलग-अलग देखा जा सकता है। <coughs> जैसे बालू में जो है आप लोहा मिला दीजिए, ये विषमांगी मिश्रण है, अलग-अलग देख सकते हैं। मिश्रण में घटक किसी भी अनुपात में मिले होते हैं, घटकों के अपने गुण मौजूद होते हैं, पृथक किया जा सकता है। पृथक्करण क्या क्या होता है? ठोस का पृथक, ठोस मिश्रण का पृथक्करण कैसे करते हैं? फटक फटक करके, बीन करके, चाल करके और थ्रेसिंग करके, सब कुछ आप जानते हैं। ऊर्ध्वपातन क्या होता है? ठोस पदार्थों को गर्म करने पर बिना द्रव में बदले गैस में परिवर्तित हो जाए तो ऊर्ध्वपातन कहलाता है। तो कपूर को जैसे आप जलाते हैं, कपूर ठोस होता है, बिना द्रव में परिवर्तित करे अपने आप खत्म हो जाता है, गैस बन जाता है। तो क्या होता है? ऊर्ध्वपातन की क्रिया होती है कपूर में। जो नवरात्र का महीना चल रहा है, आप लोग उसका आनंद ले रहे होंगे। <coughs> अघुलनशील ठोस पदार्थों का पृथक्करण कैसे करते हैं? तलछटीकरण करके, निथार करके, अपकेंद्रण करके। तलछटीकरण कुछ देर रखेंगे नीचे आ जाएगा, निथार करके, ठीक है। अपकेंद्रण का मतलब मथनी से मक्खन का निकालना अपकेंद्रण होता है। घुलनशील ठोस पदार्थों का पृथक्करण कैसे किया जाता है? वाष्पन के द्वारा। <coughs> समुद्र से नमक कैसे बनाया जाता है? वाष्पित करके, वाष्पन के अनुसार जो है समुद्र से नमक बनाया जाता है। आसवन या संघनन, आसवन या संघनन क्या होता है? जैसे पानी को हम गर्म करते हैं, पानी में कुछ होता है, <coughs> उसके ऊपर हम जो है कुछ बर्तन रख देते हैं तो बर्तन में आकर के चिपक जाते हैं, संघनन कहलाता है। क्रिस्टलीकरण क्या होता है? फिटकरी और जल को अलग-अलग ठंडा करना जो है क्रिस्टलीकरण कहलाता है। <coughs> ठीक है, तो उम्मीद करता हूं ये जो मेरा मेरे तरफ से प्रयास किया जा रहा है पूरे के पूरे आपके विज्ञान शिक्षण को मैंने शॉर्ट नोट्स के माध्यम से समाप्त किया। कुछ बच्चे कहते हैं कि सर आप थोड़ा सा समझाया करिए। मित्रों, मेरा उद्देश्य बिल्कुल भी इसमें समझाना नहीं है। आपको शॉर्ट नोट्स के माध्यम से, मुझे पता है कि आप लोग आप लोगों ने ऑनलाइन पढ़ाई नहीं किया होगा, आप लोग ईमानदारी से अपने बुक को पढ़े होंगे। अगर ईमानदारी से अपने बुक को पढ़े हुए हैं तो जो मेरा शॉर्ट नोट से जा रहा है ना, ईमानदारी से आप इससे जो है क्विक रिवीजन कर सकते हैं, पूरे के पूरे चैप्टर को पाँच मिनट के अंदर दोहरा सकते हैं। और जो बच्चे नहीं पढ़े लिखे हैं उन्हें जो है पास करा भी सकता है, पास तो कराएगा, हंड्रेड पास कराएगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। <coughs> यह वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और फिर से मैं आपसे कहूँगा कि लगातार प्रयास करिए बेहतर करने के लिए, हम अपनी तरफ से बेस्ट देने का आपको प्रयास करेंगे। विज्ञान विषय हो चुका है, अब आगे आप बता सकते हैं आपके लिए कौन सा शॉर्ट नोट्स बनाया जाए। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।